नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं astro tak और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। पिछले कुछ दिनों को अगर देखें, खासतौर से लगातार जो ग्रहण पड़े, पहले सूर्य ग्रहण, फिर चंद्र ग्रहण, फिर सूर्य ग्रहण, और जो मंगल शनि की स्थिति रही, इसकी वजह से भारतवर्ष में कुछ विचित्र घटनाएं घटी। जैसे बड़े बड़े राजनेताओं का देहांत होने लगा, बड़ी बड़ी मशहूर हस्तियां हमसे विदा होने लगी, चाहे वो करुणानिधि रहे हों, चाहे वो ajit wadekar रहे हों, atal bihari vajpayee जी रहे हों, gurudas kamat रहे हों, somnath chatterjee रहे हों, और अब कुलदीप नैयर जी का देहांत भी हो गया। तो आखिर ग्रहों में ऐसा क्या है कि लगातार एक एक करके महान हस्तियों का निधन हो रहा है, और ऐसा क्या है कि केरल में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में जल का जलजला आ गया है। ये पूरा मामला क्या है, इसको समझने की कोशिश करेंगे और ये बताने का प्रयास करेंगे कि अलग अलग राशि के लोगों को इस समय किस तरह की सावधानी रखनी चाहिए ताकि वो किसी दुर्घटना के, किसी समस्या के शिकार ना हो। सबसे पहले तो ये समझिए कि जल से जलजला आने का जो कारण है, जल तत्व की गड़बड़ियों का जो कारण है, वो है चंद्र ग्रहण का प्रभाव, या अन्य जो ग्रहण लगे वो कर्क राशि और मकर राशि में लगे। कर्क राशि प्रभावित हुई और चूंकि कर्क राशि प्रभावित हुई इसलिए जल से समस्या होने की संभावना बन गई। अगर हम दुर्घटनाओं की बात करें, लोगों के मृत्यु की बात करें, तो मंगल और शनि का एक साथ वक्री होना और मंगल का वक्री प्रभाव होने की वजह से निश्चित रूप से लोगों के जीवन में भूकंप आया, और जिनकी जिनकी कुंडलियों में मंगल शनि का प्रभाव ज्यादा निगेटिव था, ज्यादा नकारात्मक था, उन्होंने अपना शरीर छोड़ दिया या उनका देहांत हो गया। अगर हम ज्योतिष के नजरिए से समझें तो जिनकी जिनकी कुंडलियों में मंगल और शनि का प्रभाव ज्यादा है या मंगल शनि का संबंध बना हुआ है, उन्हें इस समय में सावधानी रखने की विशेष आवश्यकता है, अन्यथा आप किसी दुर्घटना के शिकार हो सकते हैं, आपको धन की बड़ी हानि हो सकती है, किसी तरह के ऑपरेशन से या सर्जरी से गुजरना पड़ सकता है। क्या करेंगे? अगर मेष राशि की बात करें तो मेष राशि के लोगों को इस समय तकरीबन छह सात सितंबर तक नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए ताकि उनको किसी तरह की अप्रिय घटना का सामना ना करना पड़े। अगर वृषभ राशि की बात करें, टॉरस की बात करें, तो इस समय आप नियमित रूप से सुबह शाम शनि चालीसा का पाठ करें ताकि किसी तरह की दुर्घटना के शिकार ना हो, किसी तरह की अप्रिय घटना का सामना आपको ना करना पड़े। मिथुन राशि के लिए संबंध काफी गड़बड़ है और मिथुन राशि के इस संबंध की वजह से अगले पंद्रह बीस दिनों में दुर्घटनाओं की संभावनाएं जरूर बनती हैं। इसलिए निवेदन यही करूंगा कि मिथुन राशि के लोग रोज घर से निकलते समय गुड़ खा करके इस समय निकलें और सुबह शाम दोनों समय हनुमान चालीसा का पाठ करें तो बहुत अच्छा होगा।
कर्क राशि के लोगों के लिए इस समय जो संभावनाएं हैं वो दुर्घटनाओं की हैं, एक्सीडेंट हो सकते हैं, उनके करियर में, उनके व्यापार में दिक्कतें आ सकती हैं। इसलिए कर्क राशि के लोग नियमित रूप से भगवान शिव की पूजा करें, रोज सवेरे एक सौ आठ बार नमः शिवाय का जप करें तो उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। सिंह राशि के लोगों के जीवन में भी संतान को लेकर के दिक्कतें हो सकती हैं, प्रॉपर्टी के मामलों में दिक्कतें हो सकती हैं और करियर में, नौकरी में चिंताएं भी आ सकती हैं। इसलिए सिंह राशि के लोग इस समय क्या करेंगे, नियमित रूप से सुबह और शाम दोनों समय हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे। अगर संभव होगा तो हनुमान जी की कपूर जला करके आरती करेंगे तो मुश्किलें उनकी कम होंगी। कन्या राशि के लोगों के जीवन में इस समय परिवर्तन का योग बना हुआ है। स्थान परिवर्तन करना चाहते हैं, जीवन में बदलाव करना चाहते हैं और ये बदलाव उनको करना ही पड़ेगा क्योंकि दूसरा कोई रास्ता नहीं है। तो ये बदलाव निगेटिव ना हो, किसी तरह की दिक्कतें ना हो, इसके लिए कन्या राशि के लोग इस समय रोज शाम को एक सौ आठ बार ओम शं शनैश्चराय नमः, ओम शं शनैश्चराय नमः इस मंत्र का जप करें तो बहुत सुंदर रहेगा। तुला राशि के लोगों के लिए संकट की स्थिति है, दुर्घटना हो सकती है, दुर्घटना के शिकार हो सकते हैं, पैसों रुपयों का बड़ा नुकसान हो सकता है। इससे बचने के लिए तुला राशि के लोग अभी छह सितंबर तक नियमित रूप से सुबह सूर्य भगवान को जल चढ़ाएं और सूर्य भगवान के सामने खड़े होकर के हनुमान चालीसा का पाठ करें तो इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। वृश्चिक राशि, अगर वृश्चिक राशि की बात करें तो करियर में बदलाव के बारे में आप सोच तो रहे हैं, लेकिन कोई भी बदलाव करने के पहले सावधानी रखिएगा, जल्दबाजी में कोई निर्णय मत लीजिएगा, वरना ऐसा ना हो कि आपका निर्णय गलत हो जाए, निगेटिव हो जाए। उससे बचने के लिए आपके लिए बहुत अच्छा है कि आप सुबह शाम हनुमान चालीसा का पाठ करें और रोज एक लाल फूल हनुमान जी को अर्पित करें तो यह मुश्किल दौर आपके लिए आसानी से निकल जाएगा। धनु राशि की बात करें, दुर्घटना की संभावनाएं बहुत प्रबल हैं, नौकरी में दिक्कतें आ सकती हैं, चोट चपेट के शिकार हो सकते हैं और परिवार में कोई अप्रिय घटना घट सकती है। इससे बचने के लिए धनु राशि के लोग रोज सवेरे सूर्य भगवान को जल चढ़ाएंगे और सुबह शाम दोनों समय ओम हंग हनुमते नमः, ओम हंग हनुमते नमः इस मंत्र का सुबह शाम एक सौ आठ बार जप करेंगे। मकर राशि पर ही यह संबंध बन रहा है। मकर राशि के लिए विशेष प्रभावशाली है। मंगल मकर में ही वक्री है और शनि के साथ धनु का संबंध बना रहा है, इसलिए मकर राशि वालों की छोटी सी गलती से बड़ी मुश्किल हो सकती है, नौकरी जा सकती है, करियर में व्यवधान आ सकता है। इसलिए इस समय कोई भी लापरवाही मत कीजिएगा। रोज शाम को ओम शं शनैश्चराय नमः, ओम शं शनैश्चराय नमः इस मंत्र का जप करना आपके लिए फायदेमंद होगा।
अगर कुंभ राशि की बात करें, एक्वेरियस की बात करें, तो इस समय आपको आई साइट में, आंखों के मामले में दिक्कतें हो सकती हैं, आंखों का ध्यान रखें। और पारिवारिक जीवन में अगर कोई मुश्किल आती है तो उसे सावधानी से हैंडल करें, यही आपके लिए बेहतर है। सुबह और शाम दोनों समय नमः शिवाय का जप करें ताकि ये जो निगेटिव समय है जो छह सितंबर तक चल रहा है वो निगेटिव समय समाप्त हो जाए। और अंतिम राशि मीन की बात करें, मामला उतना तो गंभीर नहीं है, लेकिन आपके नजदीकी लोगों से, आपके रिश्तों में, आपके परिवार में थोड़ी अड़चन आ सकती है, थोड़ी रुकावट पैदा हो सकती है, उसका ध्यान रखना आपके लिए बहुत आवश्यक है। तो तमाम दर्शकों से मैं यही कहूंगा कि छह सितंबर तक का समय अभी बहुत अच्छा नहीं है। इस समय को सावधानी पूर्वक बिताएं। वाहन चलाने में, दुर्घटना के मामले में, रिश्तों के मामले में और चोट चपेट के मामले में सावधानी रखें। हमने राशि के हिसाब से आपको उपाय बता दिए हैं ताकि ये जो भारी समय अगस्त का और छह सितंबर तक का चल रहा है, ये समय आपका आसानी से निकल सके। तो astro tak की इस खास पेशकश में फिलहाल बस इतना ही। आपको याद दिला दूं कि ज्योतिष और धर्म से जुड़ी हुई तमाम जानकारियों के लिए आप हमारे YouTube channel astro tak को जरूर सब्सक्राइब करें। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।